सभी आई थिंक सभी सभी बढ़िया मस्त और अच्छे हो गए। BSF Border Security Force पे दो रिक्रूटमेंट आई हैं जिसके लिए आप सभी कैंडिडेट एलिजिबल हो। आप अच्छे से तैयारी कर सकते हो, इनकी एग्जाम डेट भी फिक्स है और डेफिनेटली सिलेबस आपके फेवर का है, तो मैंने कहा जरूर आप सभी को इन्फॉर्म करते हैं। दोनों की दोनों पोस्टर के बारे में आप सभी को इन्फॉर्म करता हूँ। एक के बारे में मैं ऑलरेडी इन्फॉर्म कर चुका हूँ जो आपकी radio operator and radio mechanic के लिए है। रेडियो मैकेनिक के लिए आपके पास आईटीआई का सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है, जबकि यहाँ पर अगर recruitment to the post of assistant sub inspector, assistant sub inspector and head constable ministerial, इसके लिए तो क्या लास्ट डेट छः सितंबर ही है। तो जो कैंडिडेट एलिजिबल है फॉर्म को अप्लाई कर दीजिएगा। मैंने खुद के भाई का कल ही फॉर्म अप्लाई किया, तो मैंने कहा चलो आप सभी को भी बता देते हैं। पोस्टें उतनी ज़्यादा यहाँ पे नहीं है, लेकिन आप फिर भी यहाँ पे फॉर्म फिल कर सकते हो। एक कितना एक सौ सैंतालीस रुपये जनरल कैटेगरी का फ़ी लगा था, सौ रुपये यहाँ पे लगते हैं, लेकिन सैंतालीस रुपये कोई अदर मतलब चार्जेस लगते हैं, तो लगभग डेढ़ सौ रुपये इसका फॉर्म फिलिंग है टोटल मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। और अगर खुद फॉर्म नहीं फिल करोगे तो आपको पचास रुपये वहाँ पे और भी लगने वाले हैं। तो टोटल यहाँ पे टू हंड्रेड इसका फ़ी रखा गया है। दोनों पोस्टें बेस्ट हैं, आप सभी इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। ये मीन्स हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के लिए यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट होगा, जबकि ये आपका Radio Operator के लिए है, तो यहाँ पर भी आपके टेस्ट होने वाले हैं। अब यहाँ पे क्या है, ये टेन प्लस टू के बेसिस पे आपका इसमें फिजिक्स आएगा, केमिस्ट्री आएगा, मैथ्स आपका आएगा। मैथ्स आपका जो आप पढ़ते आ रहे हो ना वो वाला मैथ्स यहाँ पे आएगा। उसके बाद आपका अगर बात कर लेते हैं इंग्लिश आएगा, जीके आएगा इसमें। और अगर इसमें बात कर लेते हैं यहाँ पे असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के लिए steno and head constable ministerial के लिए, तो यहाँ पे आपके टाइपिंग टेस्ट होंगे। तो अच्छे से सारी की सारी चीज़ें अभी डिस्कस करने वाले हैं। आप सभी के कोई भी डाउट आ रहे हैं तो आप कमेंट सेक्शन बता सकते हो। दोनों नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम पे मिलेंगे। ये है अपना Telegram Channel Online Education, जो भी नहीं जुड़े और डेफिनेटली जुड़ जाइएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे आपका नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लेता हूँ और आप सभी को महत्वपूर्ण चीज़ें जो हैं वो दिखा देता हूँ। तो व्यू डिटेल्स पे क्लिक करते हैं ना, व्यू डिटेल्स पे हम क्लिक करेंगे तो नोटिफिकेशन आपका डाउनलोड हो जाएगा। तो हम डाउनलोड अगेन पे क्लिक करेंगे। सो देखो आपका नोटिफिकेशन डाउनलोड हो गया, आप सभी के सामने आ चुका है। Details advertisement for the recruitment to the post of assistant sub inspector. सीधा मैं आपको महत्वपूर्ण जानकारी देता हूँ। अनरिजर्व कैटेगरी के लिए केवल एक सौ चौवन पोस्ट हैं, बहुत होती हैं। ई डब्ल्यू एस के लिए इकतालीस, ओ बी सी के लिए सिक्सटी फाइव, एस सी के लिए थर्टी एट, एस टी के लिए फोर्टीन। देखो ए एस आई स्टेनोग्राफर के लिए केवल एस सी कैटेगरी के, एस टी कैटेगरी के ही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के लिए आप सभी अप्लाई कर सकते हो। तीन सौ बारह पोस्टें, आप अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग पोस्ट भी देख सकते हो। फॉर्म फिलिंग की डेट अगर बात कर लेते हैं, यहाँ पे वैकेंसी कम ज़्यादा हो सकती है। सैलरी देख सकते हो आप, हेड कांस्टेबल मिनिस्टर के लिए लेवल फोर का ट्वेंटी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड से स्टार्टिंग होगा, एट्टी वन थाउजेंड आपका सैलरी यहाँ पे मिलने वाला है। उसके बाद एज लिमिट की बात कर लेंगे, अठारह से पच्चीस साल आपका एज होना चाहिए। एज रिलैक्सेशन में छूट भी यहाँ पे आपको मिलने वाला है। उसके बाद जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वही मैं आप सभी को बताता चल रहा हूँ। अगर क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं सिंपल सी बात है, आप सभी टेन प्लस टू पास होना चाहिए, डजेंट मैटर कितने परसेंटेज है वो चीज़ भी यहाँ पे नहीं रखी गई है। हेड कांस्टेबल मिनिस्टर के लिए आपका एक और चीज़ यहाँ पे होने वाली है, स्किल टेस्ट आपका होगा, थर्टी फाइव वर्ड्स पर मिनट आपका टाइपिंग होना चाहिए, हिंदी और इंग्लिश दोनों का यहाँ पे टाइपिंग आपका मांगा गया है। उसके बाद physical standard for the post of steno ASI, अगर फिजिकल स्टैंडर्ड की बात कर लेते हैं, सभी कैंडिडेट आप कहीं से भी बिलोंग करते हो, मेल के लिए 165 सेंटीमीटर हाइट है, जबकि फीमेल के लिए 155 सेंटीमीटर हाइट है। रिलैक्सेशन की बात कर लेते हैं तो 162.5 सेंटीमीटर ये कैंडिडेट बिलोंग करते हैं, जैसे कि भाई साहब आप नागालैंड से हो, सिक्किम से हो, अरुणाचल प्रदेश से हो, मणिपुर से हो, त्रिपुरा से हो, मिजोरम से हो, मेघालय, असम, हिमाचल एंड कश्मीर एंड लेह लद्दाख रीजन से आप बिलोंग करते हो, तो आपकी हाइट 162.5 सेंटीमीटर वहाँ पर एक्सेप्ट की जाएगी। और जो गर्ल्स कैंडिडेट है उनका 150 सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। चेस्ट की बात कर लेते हैं, जनरल ओबीसी एससी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी हो भाई सब चेस्ट में यहाँ पे कुछ भी यहाँ पे डिफरेंस नहीं है, सेम टू सेम हो आप 77 सेंटीमीटर एंड 82 सेंटीमीटर, ये नॉर्मल 77 सेंटीमीटर और 82 आपका एक्सपेंड करने के बाद यहाँ पे चेस्ट रखा गया है। वेट की अगर बात कर लेते हैं तो वेट आपका हाइट के अकॉर्डिंग ही मेजर किया जाएगा, और ये इतना इंपॉर्टेंट इस वजह से बन के आ जाता है क्योंकि इसमें कैंडिडेट ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, इस वजह से महत्वपूर्ण बन के आ जाता है। इन रिक्रूटमेंट की तरफ आई जब का सिक्स बाई सिक्स, खैर मेडिकल एग्जाम बाद में होगा तो कोई दिक्कत ही नहीं है, टैटू आपका एक्सेप्ट किया जाएगा, बस ज़्यादा कुछ नहीं होना चाहिए। आ, चलो most important thing, first phase आपका रिटन एग्जाम होगा, सेकंड फेज में आपका फिजिकल मेजरमेंट होगा। और सबसे बड़ी बात बता देता हूँ, यहाँ पे आपका फिजिकल एग्जाम नहीं होने वाला, जबकि जो Radio Operator का है उसमें फिजिकल एग्जाम होगा। सिक्स थर्टी में आपको रनिंग करना होगा, वो तो same to same air force की तरह ही है। तो physical measurement, short and test for ASI, SI के लिए होगा ये वाला, और टाइपिंग स्पीड आपका हेड कांस्टेबल मिनिस्टर के लिए होने वाला है। Document checking for documentation, medical examination, ये सेकंड फेज में आपके टेस्ट कंडक्ट कराए जाएंगे। फेज फर्स्ट आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा, देख सकते हैं यहाँ पे ओ एम आर बेस्ड होगा, हंड्रेड क्वेश्चन आपके पेपर में आने वाले हैं, और टोटल आपके पास टाइम कितना होगा वो भी यहाँ पे आपको बता देता हूँ। तो रुकिएगा, टाइम यहाँ पे लिखा हुआ नहीं है, लेकिन हंड्रेड मिनट यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं। मैंने अच्छे से इसे पढ़ा था, कहीं पे लिखा था। हिंदी इंग्लिश लैंग्वेज में से कोई एक आपको पेपर अटेम्प्ट करना होगा, 20 क्वेश्चन आएंगे। जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग आपके 20 क्वेश्चन, निगेटिव मार्किंग पेपर में आपकी नहीं है, 20 मार्क्स के आएंगे। उसके बाद न्यूमेरिकल मैथ्स आपका 20 मार्क्स का आएगा, और क्लरिकल एप्टीट्यूड आपका 20 मार्क का आएगा, और बेसिक कंप्यूटर नॉलेज आपका 20 मार्क का आएगा। स्कोरिंग अगर बात कर लेते हैं यहाँ पे, हिंदी इंग्लिश भाई आप अच्छा स्कोर कर सकते हो। इंटेलिजेंस रीजनिंग तो मतलब नॉर्मल, इसका एग्जाम भी मैंने प्रीवियस टाइम के पेपर्स देखे हैं, तभी मैंने मतलब ओवरऑल मैंने इसका एक रिव्यू किया था, ठीक है, भैया को अपने फिल कराने से पहले, तो मुझे लगा है बेस्ट है, तभी मैंने कहा आप सभी को बता देता। थोड़ा पोस्टें ज़रूर कम है, लेकिन ओवरऑल और ठीक है।
न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड मैथ्स आपका देख लो बीस में। और ये क्लरिकल एप्टीट्यूड होता है ना भाई, बच्चों वाला होता है, मुझे खुद नहीं पता था, मैं रियली बताऊँ मुझे खुद नहीं पता था, लेकिन मैंने जब चेक किया तो जो आपके ए, ए, वो इंग्लिश के नहीं अक्षर छांटने होते हैं, ए बी सी डी जैसे लिखा है, ए बी सी डी बराबर वन टू थ्री फोर, तो तुमसे बोल देगा सी डी बी ए का कोड बताओ। इतने सरल सरल क्वेश्चन होते हैं, हमें जैसे चार यहाँ पे फिगर बना के दे देगा, चार यहाँ पे फिगर बना के दे देगा, बोलेगा इनमें से अंतर छांटो, तो ऐसे वाले जो आप अखबार में सॉल्व करते थे ना वो वाले यहाँ पे हमने बता रखा है। ऐसा ये टेस्ट होता है क्लरिकल एप्टीट्यूड। उसके बाद अगर basic computer knowledge, computer knowledge का बेसिक आपका नॉलेज होना चाहिए, छोटे छोटे से क्वेश्चंस आते हैं, शॉर्ट कीज आपकी आ जाती है, एम एस वर्ड, ऑपरेटिंग सिस्टम, और उसके बाद आपका बेसिक कंप्यूटर का कब लाइक कौन किसने कब बनाया, कहाँ बनाया, कंप्यूटर की जनरेशन कौन क्या कहाँ बना होता है, उनके फुल फॉर्म्स, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे इतना यहाँ पे आने वाला है। लाइक इसमें अगर इस पेपर में सिलेक्शन लेना है, वन हंड्रेड फिफ्टी पोस्ट में आना है, तो आपका एक टारगेट होना चाहिए कम से कम मैं, मैं, मैं मानता हूँ seventy five to eighty number, eighty, eighty plus आपका स्कोर होना चाहिए, सेवेंटी फाइव भी नहीं, एटी प्लस आपका स्कोर, क्योंकि निगेटिव मार्किंग नहीं है, पेपर का लेवल ईजी आता है, निगेटिव नहीं है ना, पोस्ट के अकॉर्डिंग आपके बोलेंगे। थर्टी, अ, कितने गुना कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा वो भी बता रखा था। पास होने के लिए यहाँ पे थर्टी फाइव परसेंट मार्क्स लाने होंगे और O B C S C S T category को लिए थर्टी थ्री परसेंट यहाँ पे नंबर लाने होंगे। देख सकते हैं यहाँ पे टेन टाइम्स ऑफ वैकेंसीज आपको यहाँ पे शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। रुको, and thirty times of the, ठीक है, इस एस आई स्टेनो के लिए तीस गुना मतलब छांटे जाएंगे कैंडिडेट और इसके लिए दस गुना यहाँ पे कैंडिडेट लिए जाएंगे। लगभग मैं, मैं कहता हूँ पेपर जो निकालेंगे लगभग पंद्रह सौ से दो हज़ार कैंडिडेट को ये लोग लेंगे वहाँ पे। आगे बात करते हैं, रीएवल्यूशन ऑफ आंसर शीट कोई नहीं है, दोबारा चेक करने का सिस्टम। फेज सेकंड मेडिकल मैं बता चुका हूँ फेज सेकंड एग्जाम में क्या होगा, तो ये एक आपके लिए रिक्रूटमेंट हो गया। अब मैं आप सभी को दूसरा बताता हूँ, फॉर्म आप सभी का ऑनलाइन अप्लाई हो चुका है बीएसएफ की ऑफिशियल वेबसाइट में जहाँ पे मैं गया था। और एक बात और सबसे महत्वपूर्ण, इनका जो सेंटर है ना वही अप्लाई करिएगा, मतलब इनका सेंटर है बहुत दूर दूर है, मतलब कि इनका पास में कोई सेंटर नहीं है। श्रीनगर, जम्मू, जालंधर, जोधपुर, गांधीनगर, दिल्ली, बैंगलोर, उसके बाद बैंगलोर, खुर्दा खुर्दा, इंदौर, तकनपुर, हजारीबाग, कोलकाता, कदम, जैसे कि जो कैंडिडेट इधर से हो यूपी से, आपका सेंटर ये इजी रहेगा। मतलब मैंने ये वाला सेंटर उनका डाला था टीकनपुर, क्योंकि यहाँ से जहाँ पे मैं, मेरी लोकेशन एग्जैक्ट यहाँ पे पड़ता है लगभग तीन सौ किलोमीटर। बाकी सारे के सारे सेंटर भाई बहुत बहुत दूर, दो दो हज़ार किलोमीटर, ढाई ढाई हज़ार किलोमीटर, इतना इतना दूर थे। कुछ पास में भी थे, दिल्ली जगह से बात कर लेते हैं छः सौ किलोमीटर, पाँच छः सौ किलोमीटर। ऑफिशियल यहाँ पे इनकी वेबसाइट में जाके आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। मैंने आप सभी को बता दिया। अभी भी इस इससे रिलेटेड कोई आपका डाउट है तो कमेंट में। दूसरा यहाँ पे ये रिक्रूटमेंट है, post of head constable radio operator and head constable radio mechanic के लिए, तो इसके लिए भी आप सभी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। तो भैया सिंपल सी बात है, एलिजिबिलिटी एंड डिटेल्स में आप सभी के साथ में ऑलरेडी शेयर कर चुका हूँ, नोटिफिकेशन आप सभी के साथ में शेयर करूँगा, बट आप सभी अपनी तैयारी को स्टार्ट कर सकते हो। कोस्ट गार्ड, नाविक, डीबी, जीडी किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए, बेसिकली इस एग्जाम के लिए भी आप सभी को ऑनलाइन मॉक टेस्ट जल्दी परीक्षा एप्लीकेशन पे देखने को मिल जाएंगे। तो कोस्ट गार्ड एग्जाम के लिए आपको thirty test online mock test लगाने को मिलेंगे। परीक्षा एप्लीकेशन पे आप वहाँ पे जाके ऑनलाइन मॉक टेस्ट लगा सकते हो। किसी प्रकार की कोई समस्या हो तो कॉमेंट सेक्शन में आज कर सकते हो, ठीक है। मॉक बाई करते समय कोड का ऑप्शन आएगा, ONLINED50 का यूज कर लीजिएगा, फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा आपको। वन फिफ्टी रुपीज़ में फिफ्टीन ट्वेंटी थर्टी टेस्ट आपको ऑनलाइन लगाने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो डेफिनेटली आप सभी के लिए हेल्पफुल रहेगा। कोई क्वेरी, किसी प्रकार की कोई समस्या आ रही हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर आज करिएगा। वीडियो को दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया हो तो सब्सक्राइब करिएगा। तब तक सब लोग अपना ध्यान रखो। टेक केयर एवरीवन, जय हिंद एंड ऑल द बेस्ट. दूसरी रिक्रूटमेंट ये आपकी है रेडियो कांस्टेबल, इसके लिए भी वही एज रखा गया अठारह साल से, अठारह साल से आपका एज रखा गया, अठारह से पच्चीस। आपका सिलेबस आपका टेन प्लस टू का सिलेबस है और आप सभी एलिजिबल हो इसके लिए। तो आप ये वाली, ये वाली तो ज़रूर अप्लाई करिएगा, ये वाली। और इसमें पोस्टें भी लगभग ग्यारह बारह सौ पोस्टें हैं, इसमें पोस्टें भी काफ़ी अच्छी खासी हैं, तो इसके लिए आप अप्लाई करिएगा। ये पोस्ट है, इसमें आप अगर फिजिक्स पे अच्छे हो तो बढ़िया, क्योंकि आपका फिजिक्स चालीस मार्क का आएगा, बीस मार्क का केमिस्ट्री आएगा, बीस मार्क का आपका मैथ्स आएगा और एडवांस मैथ्स आएगा, ठीक है। और बीस मार्क्स का जीके इसमें नहीं आना, जीके इसमें नहीं आना और जीके यहाँ पे भी नहीं आपको आएगा, जीके यहाँ पे भी नहीं आएगा। देख सकते हो यहाँ पे आपको जीके देखने को नहीं मिला होगा, यहाँ पे भी आपका जीके नहीं आना। ये नोटिफिकेशन थोड़ा सा बड़ा है, मैं नोटिफिकेशन शेयर करूँगा। वैसे मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ इस टॉपिक पे, आई बटन पे लिंक दे दूंगा, जो भी कैंडिडेट देखना चाहते हो online education radio head constable recruitment search कर लीजिएगा। बीएसएफ की इस वेबसाइट में आके आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। देख सकते हो यहाँ पे जैसे हम यहाँ पे आते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर R E C T T D dot B S F dot G O V dot in apply online का यहाँ पे अपने सामने आंसर ऑप्शन आ जाता है, तो आप सभी अप्लाई कर सकते हो। ये देखो अप्लाई हियर और इसके बाद अप्लाई हियर पे यहाँ पे क्लिक करेंगे और फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो चलो हम इस पर क्लिक करके दिखा देते हैं आप सभी को। इस तरह का कुछ फॉर्मेट आ जाएगा, बस आप डिटेल्स को फिल करना स्टार्ट करिए और फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। कोई क्वेरी, कोई समस्या आ रही हो तो जरूर कमेंट में आस्क करिएगा। वीडियो को दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिएगा और लाइक तो कर ही दीजिएगा। Take care.